जी हाँ दोस्तों, अभी तक जो कुछ भी खबरें team india के खेमे से सामने निकल कर आई, उसको भारतीय क्रिकेट के इतिहास का सबसे बड़ा विवाद कहा जा रहा है दोस्तों। इस वजह से क्योंकि एक तरफ BCCI होती नजर आ रही है, दूसरी तरफ वो लेजेंडरी खिलाड़ी जिसके बल्ले से सत्तर से ज़्यादा शतक निकल चुके हैं, पिचानवे वनडे मैचेस की कप्तानी करते हुए पैंसठ प्लस वनडे मैचेस में जीत दिलाई है। विनिंग रेशियो देखा जाए तो सेवेंटी परसेंट है। विदेशी ज़मीन पर भी जाके उसने अपनी दहाड़ लगाते हुए सभी टीमों को हराते नजर आए हैं। तो दोस्तों ये भारतीय क्रिकेट के इतिहास का सबसे बड़ा विवाद कहा जा रहा है, क्योंकि एक तरफ सौरव गांगुली यानी BCCI प्रेसिडेंट है, दूसरी तरफ दोस्तों यहां पर है विराट कोहली जो team india के पूर्व ओडीआई और टी ट्वेंटी कप्तान और टेस्ट टीम के हालिया कप्तान भी हैं। तो दोस्तों किसका सच है किसका झूठ, इस बात से खुलासा होगा हमारे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन आप सभी को बताएं दोस्तों किस तरीके से आप सब जानते हैं कि विराट कोहली की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद काफी कुछ क्लियर हो गया rohit sharma को लेकर, लेकिन विवाद शुरू हो गया sourav ganguly को लेकर। जी हाँ दोस्तों, sourav ganguly को लेकर यह विवाद है कि sourav ganguly ने कुछ दिनों पहले ही बयान दिया था कि टी ट्वेंटी कप्तानी ना छोड़ने को लेकर उन्होंने विराट कोहली से पर्सनली बात की थी। अगर बात की थी तो विराट कोहली ने उस पर सहमति क्यों नहीं जताई? विराट कोहली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सीधे शब्दों में कहा है कि मेरी इनसे कोई ऐसी बातचीत नहीं हुई। जब मैंने बताया कि मैं टी ट्वेंटी कप्तानी छोड़ना चाहता हूं तो बल्कि उन्होंने इस पर हामी भरते हुए इसके फायदे गिनवाने शुरू कर दिए। इसी वजह से विराट कोहली को कोई दिक्कत नहीं हुई। rohit sharma कप्तान के रूप में देखे ही जा रहे थे पहले से ही, तो विराट की कप्तानी को लेकर किसी ने भी ये कटाक्ष नहीं किया कि तुम कप्तानी ना छोड़ो। अब यहाँ पर कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है इस बारे में किसी को भी जानकारी नहीं है, क्योंकि एक तरफ sourav ganguly है जिनका बयान वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर, एक तरफ विराट कोहली जिनका प्रेस कॉन्फ्रेंस वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर। इसीलिए दोस्तों इसको भारतीय क्रिकेट के सबसे बड़े विवाद में गिना जा रहा है, क्योंकि किसी ने ऐसे पहले दोस्तों कप्तानी ना ही किसी से छीनी गई है। अगर छीनी गई है तो उसका फॉर्म देखा जाता था, उसका कह सकते हैं उम्र या फिर संन्यास लेने की उम्र देखी जाती थी, कुछ ऐसी चीज़ें होती थी जो प्रॉपर रीज़न होता था। लेकिन विराट को क्यों छोड़ क्यों छीनी गई कप्तानी, ऐसा कोई रीज़न सामने निकल कर नहीं आया। प्लस दोस्तों यहाँ पर एक बात यह है कि अगर sourav ganguly ने बात की है तो उसे विराट कोहली ने सहमति क्यों नहीं जताई? अगर विराट कोहली सच बोल रहे हैं तो sourav ganguly ने ये झूठ क्यों बोला? कई सारे सवाल यहां पर खड़े होते हैं। और यहां पर यह भी खबरें सामने आई थी दोस्तों कि BCCI की इसकी तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी, यानी कि कोई प्रतिक्रिया सामने आएगी। चेतन शर्मा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस बीच कपिल देव ने विराट कोहली को यह नसीहत दी कि BCCI प्रेसिडेंट या अध्यक्ष के बारे में आपको ऐसा बोलना आपको शोभा नहीं देता। अगर आपसे कप्तानी छीनी गई है तो कुछ सोच समझकर यह फैसला किया गया है। खेल से बड़ा कोई नहीं होता, तो आप उसका फैसले का आप बिल्कुल आ, कह सकते हैं अपमान ना करें। वैसे विराट ने अपमान नहीं किया, बल्कि जो कंट्रोवर्सीज क्रिएट हुई थी बस उसी को लेकर उन्होंने जवाब दिया। चाहते तो वहीं पर से ही शुरू हो सकते थे जब उनको बताया गया नब्बे मिनट के अंदर कि उनसे कप्तानी छीनी जा रही है, लेकिन विराट ने तब ऐसा कोई भी यहाँ पर बड़ा कदम नहीं उठाया। तो विराट की आप दरियादिली देख सकते हैं और आप बाकी sourav ganguly के बयान को यहाँ पर मिसमैच कर सकते हैं। जो कम्युनिकेशन गैप हुआ है दोस्तों, किसकी गलती है क्या है, यहाँ पर साउथ अफ्रीका दौरे भी सामने है, सीरीज को लेकर यहाँ पर कुछ ना हो, क्योंकि rohit sharma virat kohli साथ साथ नजर आए या ना नजर आए, क्योंकि rohit sharma injured है, तो ये सारी चीज अंदर चलती रहेगी। लेकिन विराट वर्सेस रोहित शुरू फिर से ना हो, यही हम फैंस से दुआ करेंगे, क्योंकि ये दोनों खिलाड़ी team india की जान बान शान है। अब दोस्तों सौरव वर्सेस विराट की जंग में आपको क्या लगता है कौन सच्चा या कौन झूठा? कमेंट्स करके अपनी राय जरूर दीजिएगा।
Next9sports की रिपोर्ट।